इस वीडियो में हम यह देखेंगे कि बैंक गारेंटी रिपोर्ट कैसे आक्सेस करी जाती है सबसे पहले हम अपने SAP सिस्टम में लॉग इन करेंगे अब हम ट्रांजाक्शन कोड जेट बीजी एंटर करेंगे यहाँ पर हम रिपोर्ट ऑन बैंक गैरेंटी यह उप्शन सेलेट करेंगे यहाँ हम इन फिल्टर्स के माद्धियम से रिपोर्ट जेनरेट कर सकते हैं सबसे पहले हम कंपनी कोड डालेंगे यहाँ पर हम बैंक गैरेंटी नमबर डाल सकते हैं एफ़वर के माद्धियम से यह सर्च बटन के माद्धियम से बाकी एंटरीस भी इसी तरीके से की जा सकती है अब मैं यहां से बैंक गैरेंटी से लेट करूंगा और फिर एक्जिक्यूट बटन पर क्लिक करूंगा जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर इस बैंक गैरेंटी से रिलेटेट सारी डीटेल्स हैं अगर इससे रिलेटेट कोई scan copy uploaded है तो वह हम यहां से देख सकते हैं अगर कोई approval document uploaded है तो वह हम यहां से देख सकते हैं अगर बैंक गैरेंटी इन्वोक की गई होगी और उसके लिए कुछ text बगेरा upload किया गया है तो वह हम यहां से देख सकते हैं यहां से हम सारी details देख सकते हैं कि कौन से user के द्वारा यह bank guarantee create गई थी कौन से vendor क्या against है यह bank guarantee इसका approval का status क्या है किस type की है BG का status क्या है यह सब सारी details हम यहां से देख सकते हैं